मैं हेमलता बैद और आज का विषय है हिंदी। यह है कक्षा पहली, ये पहली कक्षा की किताब है जिसका नाम है नवतरंग। बच्चों, जब हम किताब खोलते हैं उसमें हमें पहले मिलता है वर्णमाला। तो मुझे विश्वास है कि आपने सभी पिछली कक्षा में वर्ण क्या है, वर्णमाला क्या है अच्छे से पढ़ा है, याद किया है। तो मैं आपको फिर से एक बार यहाँ दोहराऊंगी, वर्ण क्या है। हमारी जो भाषा है हिंदी, उसकी सबसे छोटी अक्षर को हम वर्ण कहते हैं और कई वर्ण मिलके वर्णमाला बनते हैं। जैसे कई फूलों से माला बनते हैं, वैसे ही कई वर्ण एक साथ रह के वर्णमाला बनाते हैं। इस वर्णमाला में भी जैसे हमने इंग्लिश अल्फ़ाबेट में पढ़े कुछ वावल्स और कुछ कॉन्सोनेंट्स होते हैं, वैसे हिंदी में भी कुछ स्वर होते हैं और कुछ व्यंजन होते हैं। हमारे हिंदी में तेरह स्वर वर्ण हैं और उनचालीस व्यंजन वर्ण हैं। तो स्वर क्या है? स्वर वर्ण है, जो तेरह वर्ण है उनको जब हम उच्चारण करते हैं, जब बोलते हैं, तो हमारे अंदर से हवा बिना रुकावट से बाहर निकलती है, तो हम उन्हें स्वर बोलते हैं। और इससे उल्टा है व्यंजन, जहाँ अंदर से हवा बिना रुकावट के निकल ही नहीं पाती है, मतलब अंदर से कुछ रुकावट मिलती है, तो हम उन्हें व्यंजन कहते हैं। तो बच्चों, पहले आप सभी मेरे मुंह की तरफ देखिए और अच्छे से समझ लीजिए कि किसका उच्चारण में हमें कितना बड़ा मुंह और कितना कम मुंह रखना है। तो आ, पहले मैं आपको बताऊंगी स्वर वर्ण क्या क्या है। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ, अम, अः। ये तेरह है हमारे स्वर वर्ण और बाकी उनचालीस है हमारे व्यंजन वर्ण। तो बच्चों चलो जान ले व्यंजन वर्ण क्या क्या है। क, ख, ग, घ, अम, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह, क्ष, त्र, ज्ञ, स्र। तो ये है हमारे व्यंजन वर्ण और यहाँ है दो अतिरिक्त वर्ण, उन सभी को लेके हमारे व्यंजन होते हैं उनचालीस और वो दो वर्ण हैं ड़, अड़, ये दो। तो बच्चों पहले हम ये अच्छे से समझ ले क्या वर्णमाला है जो मैंने आपको समझाया है। बच्चों, अब हम हैं पेज सेवन में और यहाँ हमें एक मिली है कविता। कविता का नाम है सूरज आया। ये सूरज आया, ठीक है। और नीचे आइए, बाल कवि बैरागी ने इस कविता को लिखा है। किसने? बाल कवि बैरागी ने। हम्म तो आओ इस कविता को गुनगुनाएं साथ में। बड़े सवेरे सूरज आया, आकर उसने मुझे जगाया। कहने लगा बिछौना छोड़ो, मैं आया हूँ सोना छोड़ो। मैंने कहा पधारो आओ, जाकर पहले चाय बनाओ। गरम चाय के प्याले लाना, फिर आकर के मुझे जगाना। चलो रसोई में जाओ, दरवाज़ा मत खटखटाओ। ये थी हमारी कविता। देखो यहाँ इस दृश्य में कौन है? ये बालक, ये सो रहा है और यहाँ से सूरज मामा उसे रोशनी दे रहा है और ये बोल रहा है कि आप जाकर चाय बनाओ और फिर मेरा दरवाज़ा खटखटाओ, है ना। ऐसा हमेशा हमारे साथ भी होता है। जब सूरज की पहली किरण हम पे गिरती है सुबह, कोई उठना नहीं चाहता बिछौने से, है ना। तो बच्चों, अब हम वर्णों को पहचानेंगे। ये है स्वर वर्ण, इतने तेरह है स्वर वर्ण। पहला क्या है? अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, रु, ए, ऐ, ओ, औ, अम, अह। तो ये थे हमारे स्वर वर्ण। अब मैं आपको दिखाऊंगी व्यंजन वर्ण। क, ख, ग, घ, अम, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, अन, अड़, अड़, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व।
श, स, श, ह, क्ष, त्र, ज्ञ, स्र। बच्चों, मैं आपको एक चीज़ बता दूं, पहले ल, व, फिर ये आता है, फिर ये और उसके बाद ये, ठीक है? ये थर्ड में आता है, पहले ये, फिर ये और फिर ये आता है। तो जैसे मैंने आपको पहले सुनाया था, आप उसी अकॉर्डिंग पढ़े तो आसानी होगी आपको। ये थर्ड में आएगा, तीसरे नंबर में, पहले ये, फिर ये और फिर ये, ठीक है। अब जो लेसन वन है, यहाँ क्या है? बिना मात्रा वाले शब्द, बिना मात्रा वाले। तो इससे पहले हमें जान लेना चाहिए कि मात्राएं क्या है। सिर्फ स्वर वर्णों की मात्राएं होती है, व्यंजनों की मात्राएं नहीं होती है, ठीक है। अ की कोई मात्रा नहीं है, आ की ये मात्रा है, इसे हम छोटी ई भी कहते हैं, इसकी मात्रा ये है। ये बड़ी ई, इसकी मात्रा ये है। ये है उ, इसकी मात्रा ऐसी होती है। ये है बड़ा उ, ये है इसकी मात्रा। और ये है रू, ये है इसकी मात्रा। ए, ए की मात्रा ये है। ऐ, ऐ की मात्रा ये है। ओ, ओ की मात्रा ये है। औ, औ की मात्रा ये है। अम, ये है अम की मात्रा। अह, ये है अह की मात्रा, ठीक है। सिर्फ स्वर वर्णों की ही मात्राएं होती है, व्यंजनों की कोई मात्रा नहीं होती है। तो अब हम अपना पहला पाठ पढ़ते हैं। यहाँ क्या है? बिना मात्रा वाले शब्द, मतलब जिस वर्णों में मात्राएं नहीं लगी है तो वो बिना मात्रा वाले शब्द हुए। क्या लिखा है यहाँ? मन हर टमटम आ गया, टमटम पर चढ़। देखो आ और गया, ये क्या है? मात्रा वाले शब्द है, क्योंकि य में आ की मात्रा लग चुकी है। लेकिन मनहर टमटम, ये है बिना मात्रा वाले शब्द। टमटम पर चढ़, ये तीनों है बिना मात्रा वाले शब्द।
जिन वर्णों में मात्राएँ लग जाती है, वो मात्रा वाले शब्द बनते हैं। टमटम ठहर गया, अब उतर। इधर सिर्फ़ गया है मात्रा वाला शब्द और टमटम ठहर अब उतर है बिना मात्रा वाले शब्द। इसके बाद क्या हुआ? लटक मत, झटपट घर चल। कसरत मत कर, अब यह पढ़। तो इस अध्याय में हमें जानने को मिला है किस शब्द में मात्राएँ लगी है और किन शब्दों में मात्राएँ नहीं लगी है। तो बच्चों, आ गया गया, ये तीन है मात्रा वाले शब्द और बाकी के सारों है, सारे के सारे बाकी शब्द हैं मात्राहीन शब्द, जिनमें मात्रा नहीं है। ठीक है? तो आज का ये पहला लेसन यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।